नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे बहुत ही प्यारी सी कुर्ती का एक बहुत ही प्यारा सा नेक डिजाइन बनाने का आसान सा तरीका। देखिए, ये नॉर्मल सी चीज़ें होती है, जो गोटा होता है, गोटे के साथ में हम यहाँ पे रेडी करके दिखाएंगे बहुत ही प्यारी सी नेकलाइन, जिसके लिए हमने यहाँ पे ये फ्रंट लिया है और ये हमने बॉटम का फैब्रिक लिया है और यहाँ पे ये ली है हमने बुकरम, जिसमें से नेकलाइन कटिंग करनी है। यहाँ पे जो हम डीप लेंथ, जो ब्रॉड लेंथ रखेंगे वो छः इंच रखेंगे और यहाँ पे ये बुकरम हमने डबल की हुई है तो यहाँ पे तीन इंच पे निशान लगा लिया है। जो डीप लेंथ रखनी है हमें यहाँ पे आठ इंच रखनी है और हल्का सा यहाँ पे हम we cut डालेंगे। इस तरीके से आप we cut डाल दें और यहाँ पे सिंपल सी जो राउंड शेप आती है ये वाली हम यहाँ पे इस तरीके से कंप्लीट करेंगे। ये देखिए हमने शेप डाल दी है। अब हमें ऊपर से देखना है कितने इंच का यहाँ पे कट रखना है, तो हम यहाँ पे 14 इंच तक का यहाँ पे हल्का सा एक कट रखेंगे सेंटर पॉइंट में लुप्पी बटन लगाने के लिए। ये हमने यहाँ पे कट रखना है। इसके बाद हम बाहर की साइड यहाँ पे डेढ़ इंच का एक निशान लगाएंगे। इस तरीके से देखिए डेढ़ इंच का मैंने निशान लगाया है और इस इन निशानों को सबसे पहले आपस में इस तरीके से हम जोड़ लेंगे। नीचे की साइड भी यहाँ पे हम नोक रखेंगे, तो यहाँ से हम डेढ़ इंच का निशान लगाते हुए इस तरीके से नोक रख लेते हैं। अब हमें ऊपर की साइड भी यहाँ पे भी डेढ़ इंच का निशान लगाना है और इस तरीके से यहाँ पे भी जितना हमने जैसे यहाँ पे लिया है इतना ही हम यहाँ पे लेते हुए ये निशान ऊपर तक कंप्लीट करेंगे और यहाँ पे भी डेढ़ डेढ़ इंच पे ये निशान इस तरीके से कंप्लीट करते जाएंगे। तो ये देखिए सभी निशान जो है हमने यहाँ पे इस तरीके से कंप्लीट कर लिए हैं। इन्हीं निशानों के ऊपर हमें यहाँ पे कटिंग करनी है। तो ये देखिए दोस्तों नेकलाइन जो है हमने यहाँ पे इस तरीके से कटिंग कर ली है। अब इसको हम चिपका लेते हैं बॉटम वाले फैब्रिक के ऊपर। तो ये देखिए दोस्तों हमने यहाँ पे पेस्टिंग अपनी कंप्लीट कर ली है, चिपका लिया है नेकलाइन को और इसके ऊपर हमने पेपर फ्यूज भी चिपका लिया है क्योंकि हमें यहाँ पे गोटे का काम करना है। अगर आप भी गोटे का काम करते हो तो पेपर पेस्टिंग भी ज़रूर पेस्ट कर लें, ताकि जब हमारी यहाँ पे सिलाई नीचे उतरती है तो गोटा खिंच जाता है। अगर पेपर पेस्टिंग आप पेस्ट करोगे फिर आपका गोटा नहीं खींचेगा, फिनिशिंग रहेगी। अब हमें यहाँ पे ध्यान देना है, ये देखिए एक साइड से गोटे की शुरुआत करनी है। इस तरीके से हम यहाँ पे निशान लगा लेते हैं और यहाँ पे जो हमारे पास ये गोटा है इसको हम इसी एंगल में, जिस एंगल में नीचे हमारा ये बना हुआ है, कटिंग हो रखा है बुकरम का पीस, इसी एंगल में यहाँ पे इस तरीके से रखते हुए स्टिच करेंगे। ऐसे आपने बहुत ही हल्के से हाथों से ऐसे इसको स्टिच करना है। तो ये देखिए एक सिलाई हमने लगा दी है। इसके बाद हम बराबर गैप रखते हैं। यहाँ पे आपने जो गैप रखना है बिल्कुल बराबर रखना है, कम ज़्यादा आप अपनी इच्छा अनुसार रख सकते हो। मैं यहाँ पे तकरीबन आधा इंच का गैप रखूँगा और दूसरा गोटा लगाऊंगा। तो ये देखिए दो गोटे हमारे यहाँ पे लग चुके हैं। सेम इसी तरीके से हमने बारी बारी करते हुए पूरे पीस में यहाँ पे गोटे का काम अपना कंप्लीट करना है। तो ये देखिए दोस्तों हमने यहाँ पे गोटे का जो काम है अपना कंप्लीट कर लिया है और आप देख ही रहे होंगे कितना प्यारा सा यहाँ पे डिजाइन बना है। जो नीचे की साइड आएगी कुछ इस तरीके से आएगी। अब आपने यहाँ पे इस तरीके से कट लगाना है, ऐसे यहाँ पे कट लगाना है और इस कपड़े को इस तरीके से फोल्ड कर लेना है। तो यहाँ पे मैं इस साइड का पूरा कपड़ा ये फोल्ड कर लेता हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स हमने यहाँ पे इस तरीके से बाहर वाला जो कपड़ा होता है ये फोल्ड कर लिया है। अब हमें सीधी साइड यहाँ पे ऐसे रखनी है और यहाँ पे हमारी गोटा पट्टी वाली एक लेस है, ये रेडीमेड लेस होती है, ये हमने मैचिंग करते हुए लगानी है यहाँ पे। तो इस तरीके से रखेंगे दबाते हुए, यहाँ पे जैसे पाइपिंग नज़र आती है वैसे ही यहाँ पे ये नज़र आएगी और इसको दबाते हुए लगा देंगे। तो ये देखिए दोस्तों हमने यहाँ पे लेस जो है अपनी कंप्लीट कर ली है बाहर की साइड में, पाइपिंग जैसी ये लगेगी देखने में। अब हम फ्रंट पे यहाँ पे इस तरीके से रखेंगे ऐसे नेक लाइन को और गले के साथ साथ सिलाई लगाते हुए यहाँ पे इसको कंप्लीट करेंगे।
तो ये देखिए दोस्तों, नेक लाइन जो है हमने यहाँ पे बाहर की साइड ये पलट लिया है। बाहर की साइड पलटने के बाद अब हमें ये जो गैप है इसको बंद करना है। तो गैप बंद करने के लिए हमने यहाँ पे इस तरीके से एक पट्टी तैयार की है। ये देखिए यहाँ पे पेपर पेस्टिंग लगा के आप यहाँ पे इसको फोल्ड कर लें, इस तरीके से इसको रेडी कर लें। अब हमें जितना यहाँ पे गैप बंद करना है, जितना नेक लाइन खोलना है, उतना यहाँ पे रखते हुए इस तरीके से इसमें लगाएंगे सिलाई। यहाँ पे एक साइड में इस तरीके से रखते हुए सिलाई लगा लेंगे।
तो ये देखिए एक साइड में हमने यहाँ पे ये पट्टी लगा ली है। अब हम दूसरी साइड में यहाँ पे लुपियाँ लगाएंगे। तो यहाँ पे इस तरीके से इसको पहले आप सेट कर ले और यहाँ पे आपने जितनी भी लुपियाँ लगानी है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आप निशान लगा लें। तो मैं यहाँ पे बराबर बराबर गैप रखते हुए इस तरीके से निशान लगा लेता हूँ। और यहाँ पे टोटल हमारी सात आठ ये लुपियाँ लगेगी, जो कि हमने बारीक सी डोरी यहाँ पे तैयार की हुई है बटनों के लिए। अब आपने नीचे की साइड यहाँ पे इस तरीके से रखना है और यहाँ पे पक्का करते हुए सिलाई लगा देनी है। एक एक लुप्पी आपने यहाँ पे इसी तरीके से रखते जाना है और यहाँ पे इनको बराबर गैप में इस तरीके से अटैच करना है। तो ये देखिए दोस्तों, सभी लुपियाँ हमने यहाँ पे लगा ली हैं और कुछ हमने यहाँ पे बटन ये तैयार किए हुए हैं ऊपर लगाने के लिए। तो यहाँ पे मैं बटन लगा लेता हूँ और उसके बाद आपको फाइनल लुक दिखाता हूँ कितनी प्यारी सी हमारी यहाँ पे नेक डिजाइन तैयार हुई है। तो ये देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पे ऊपर से बटन लगा दिए हैं और बटन लगते ही हमारी नेक डिजाइन यहाँ पे रेडी हो जाती है। आप देख ही रहे होंगे कितनी प्यारी सी हमने यहाँ पे नेक डिजाइन बना करके आपको दिखाई है। सिंपल से फैब्रिक में भी बहुत ही सुंदर ये यहाँ पे देखने में लग रहा है। तो दोस्तों आप देख रहे होंगे गोटा भी, गोटे का काम भी किया हुआ है ऊपर हमने यहाँ पे, और बटनों का काम किया हुआ है। और प्रिंटेड जो कमीज था उसके साथ में हमने प्लेन जो पैंट वाला फैब्रिक होता है वो यूज करते हुए इस डिज़ाइन को रेडी किया है। आप भी इस तरीके से किसी भी प्लेन या प्रिंटेड कपड़े पे ये डिज़ाइन बना सकते हो, जैसे मैंने आज आपको ये आइडिया दिया है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।